श्यूमहापुराण की कथा करती है जो सत्वाती गणगोरती हर्याली ती जो नहीं कर पाते वो केवल हर्पाली काती जो भादों पे शुकल पक्षकी तरतिया तीज तरिफ को है तीज तरिफ को हर्पाली काती जो कोई तीज गावरत नहीं कर पाते वो सुभाग्यवती नारी कुमारी कन्याप नारी पुरूश इस्त्री अगर तीज का मात्र पुलेरे का दर्जन कर पर भी अपने बृत का अनंद पासा अरे भाई, जितने शिवाले हैं, शंकर के मंदिर हैं, जितने शिव के मंदिर हैं, पंडी जी भले रात को मंदिर में जगें ना जगें, रात भर मंदिर खोल के रखें ना रखें, पर मेरा निवेदन श्यू महापुराण के इसकंद पुराण के संबाद से है कि हरकाली का तीज के दिन प्रतेक श्यू मंदिर में उपर जो जलाधारी लगी होती है उजलाधारी की जगा फूल, पत्पती, अवश्य संकर जी के उपर लटकाना चाहिए शिव जी के उपर फुलेरा बांधना चाहिए उससे क्या होता है क्या फल मिलता है उसका क्या लाब है वो शुमाह पुरान की इस कथा में हरताली का शुमाह पुरान में बढ़नन है कि जो नारी अगर बृत भी नहीं करती जो लड़की का विवहा भी नहीं होता जो बालक का विवहा नहीं होता किसी कामना से अगर मात्र साथ फुलेरे का दरिशन ही कर लेती है तो तीन महीने के अंदर मंगल विवहा पका हो ही जाता है जिस नारी का पती बिमार रहता है बहुत जादा रोग से गर्सीत होता है वो भी साथ फुलेरे का दर्शन करना चाहिए मंदिर के अंदर चले जाओ या किसी के घर में फुलेरा बंदा हो तो दर्शन करने चले जाओ मंदिर में ने जा सकते तो घर घर चले जाओ पूछलो फुलेरा तुम्हारे बन रहा है क्या तुम्हारे डोलक पेटी की आवाज आए पहुच जा दर्शन करा भले अपने बरत करा की नहीं करा पर फुलेरा का दर्शन जरूर कर ये शूपुरान की कथा कर रही है देव रिशी नारद रोज जा रहे रोज जा रहे रोज जा रहे परती दिन का नियम है महराज मेरा निवेदन रहेगा कि पूरे जितने शूमंदिर है आप से बन सके आपने जिंदगी बर संकरजी की अराधना करी है और अगर मंदिर के पुजारी ब्रामन जन अगर फुलेरा नहीं बान सकते तो वहाँ के ट्रस्टी, वहाँ के समाजन, कालोनी के रहने वाले गली मुहले के रहने वालों से निवेदन है कि वहाँ कोई पूजन करने आए, चाहे ना आए पर संकर जी के मंदिर में शिवलिंग के उपर फुलेरा बंदना चाहिए जिससे कोई दर्शन करकर जाएगा, तो उसका खंद सो भाग्य हो जाएगा उसके लिए भाग्य हो जाएगा अले आप रादवर मंदिर नहीं खोलो, आपका मर्जी हो तो खोलो जिन जिनके घर में फुलेरा बंदना है जिन जिनके घर में हरकाली का होती है बड़े भाग्य शाली हैं साप आपके बंश को बढ़ता हुआ कोई नी रोख सकता आपके घर का बंच बढ़ेगा ही ये निश्शित उलेरा जिसकी हम भावता है बन सके श्यू मंदिरों में मंदिरों के अंदर हरताली का तीची के दिन वैसे भी तो तुम गणेजी के दिनों में खुब माइक चलाते हो खुब बक्से चलाते हो खुब टपे बजाते हो हरताली का तीची ये दिन बन सके थोड़ा सा भजन कीर्थन तुम कोई नहीं आए तो तुम बक्से में लगा दो चोंगा में लगा दो पर थोड़ा सा कीर्थन उस दिन मेरा देवादी देव महादेव मेरा शंकर पार्वती जी के लिए सम्मुक में प्रगट हुआ था और पार्वती को खंड़ सो भागे दिया था शिव जी वो सहज नहीं है तीस तारी को हर्ताली करती जै दिल से शिव को मना वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेर करें ताकि सभी लोग इसका लाव उठा सकें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए स्री शिवाय नमस्तू पर